तो हमारे साथ आज जो हैं उन्हें ज़्यादा इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारा देश आजकल उन्हें boxing की गोल्डन गर्ल के नाम से जानता है और वो हैं निखत ज़रीन। निखत, बहुत बहुत स्वागत है आपका बीबीसी में।
Thank you, thank you so much.
11 साल का ये सफ़र रहा आपका, पहले जूनियर चैंपियनशिप boxing का और फिर 11 साल बाद उसी तुर्की में आप सीनियर चैंपियन बनी। 11 सालों में ये सफ़र कैसा रहा, क्या क्या बदल गया?
बहुत कुछ बदला है। 2011 में जूनियर वर्ल्ड चैम्पियनशिप में मैंने गोल्ड जीता था, तब वो मेरा पहला, मेरा boxing करियर का पहला कंपटीशन था एंड मुझे इतना एक्सपीरियंस नहीं था, बट मुझे बस एक ही चीज़ पता थी कि वहाँ रिंग में जाना है, अपोनेंट को मारना है और जीत के हमारे कंट्री के लिए गोल्ड मेडल जीतना है।
हम्म।
बट उसके बाद कुछ चीज़ें हुई, जूनियर यूथ में मैंने हर कंपटीशन में मेडल जीता है, फिर सीनियर में आई हूँ, फिर उसके बाद थोड़े you know जिस वेट कैटेगरी में मैं खेलती थी उसमें ऑलरेडी एक्सपीरियंस और डेकोरेटेड बॉक्सर्स थे मेरे से ज़्यादा, तो उस कैटेगरी में मुझे अपनी जगह बनाने के लिए टाइम लगा थोड़ा, बट मैं कहूँगी it was all worth it after all that. मतलब पूरा जो भी मैंने फेस किया है, हार्डशिप्स एंड चैलेंजेस, जो भी सेक्रीफाइसेस किए मैंने।
हम्म।
2015 में सीनियर टर्न हुई थी मैं, तो उसके बाद 2016 में मैंने वर्ल्ड चैम्पियनशिप खेला था, बट मैंने बैंटम वेट में खेला था 54 में।
हम्म।
51 में इसीलिए नहीं खेल पाई क्योंकि जैसे मैंने कहा ऑलरेडी वहाँ पे दो सीनियर बॉक्सर्स थे, तो आ, मेरा कोई चांस नहीं था उस कैटेगरी में अपनी आ, आ, मतलब सिलेक्शन मिलने के लिए, तो इसीलिए मैंने दूसरे वेट कैटेगरी में ट्रायल दिया क्योंकि मेरे लिए कंपटीशन इम्पोर्टेंट था, क्योंकि कोई भी कैटेगरी में मुझे मिलता, बट मेरे लिए मेन ये था कि मुझे अपॉर्चुनिटी मिले और अपने देश को रिप्रेजेंट करने का मौका मिले।
हम्म।
तो एंड ऑफ द डे मेरे देश के लिए मैंने गोल्ड मेडल जीता है वर्ल्ड चैम्पियनशिप में, तो बहुत खुशी हो रही है मुझे।
अभी बात करते हुए भी आपसे मुझे दिख रहा है आपकी आंखों में कि थोड़ी सी इमोशनल हो रही हैं आप उस लम्हे को याद करते हुए। आपको पता ही होगा कितना जश्न मना था आपकी जीत का यहाँ भारत में।
जी जी।
आपके लिए सबसे इमोशनल लम्हा कौन सा था?
मेरे लिए सबसे सबसे ज़्यादा इमोशनल तो सबसे पहले मैंने गोल्ड मेडल जीता जब मेरा रिंग में हाथ उठाया था रेफरी ने कि winner in the blue corner Zareen Nikhat from India, जब उन्होंने अनाउंस किया था तो मुझे बहुत खुशी हुई कि आ, मतलब 2011 के बाद मैं मुझे अब मौका मिला है मेरे देश के लिए गोल्ड मेडल जीतने का, तो मुझे बहुत खुशी, वो चीज़ मुझे इमोशनल किया आ, सबसे पहले।
हम्म। हम्म।
फिर दूसरी चीज़ ये थी कि मुझे घर वालों की याद आ रही थी क्योंकि आ, मैं मैं यहाँ 2018 से मैं कैंप में ही हूँ मोस्टली मैं यहाँ पे आईजी स्टेडियम में ही ट्रेनिंग करती हूँ जब कैंप चलता है।
हम्म।
कुछ टाइम के लिए घर जाती हूँ बट बहुत कम वक्त मिलता है। तो मैं घर में मेरे मम्मी के हाथ का खाना आ, मिस कर रही थी उस टाइम घर वालों को मिस कर रही थी मेरे।
हम्म। सबसे सबसे ज़्यादा कैसे मिस किया था उस वक्त जब जीत का मेडल मिला था?
सबसे ज़्यादा पेरेंट्स को मिस किया था मैंने मम्मी पापा।
हम्म मम्मी को या पापा को?
दोनों को किया दोनों का अलग अलग मतलब प्यार है।
हाँ।
वो घर में केयर करती है पापा boxing में केयर करते हैं।
हम्म।
पर्सनल केयर मम्मी करती है प्रोफेशनल केयर पापा करते हैं। तो दोनों से ज़्यादा अलग अलग अटैचमेंट है। तो बट दोनों को मिस कर रही थी मैं क्योंकि मैं मेरे से ज़्यादा मुझे पता है कि मेरे मम्मी पापा लोग रोए होंगे क्योंकि इतना हार्ड वर्क के बाद अगर उनकी बेटी देश के लिए मेडल जीत रहे तो उनके लिए बहुत गर्व की बात होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसीलिए मैं उन सबसे पहले मन तो कर रहा था कि रिंग से उतरते काश वो मेरे सामने खड़े होते तो मैं दोनों को हक करती। वो चीज़ इमोशनल किया। फिर उसके बाद जब मुझे पता चला कि इंडिया में मेरे गोल्ड को इतना सेलिब्रेट कर रहे, खुशी मना रहे और हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने ट्वीट किया मुझे अमित शाह सर ने किया, अनुराग ठाकुर सर ने किया एंड फिर रात में सलमान खान ने भी किया।
हम्म। बिल्कुल, मैं इसी पर आने वाली थी क्योंकि सबका मैसेज आया, सबने आपको बहुत सारे कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेजेस किए, लेकिन एक मैसेज शायद जिसका आपको इंतजार था वो था सलमान खान का मैसेज।
हम्म जी।
तो क्या सबसे ज़्यादा inspiration उसी से मिली?
Inspiration तो मतलब inspiration तभी लिया था मैंने कि आ, मैं मेडल जीतूंगी तो मैं सलमान खान से मिली। मुझे पता है कि मैं मेडल जीतूंगी तभी मैं सलमान खान से मिल पाऊंगी।
हम्म हम्म।
तो मेरा यही था, इसीलिए अपने आप को मैं हमेशा पुश करती थी कि मुझे मेडल जीतना है, क्योंकि निखत अगर तू मेडल जीतेगी तो सारे सपने तेरे उसी से पूरे होंगे। तो इसलिए मेरा पूरा फोकस मेडल जीतने पे ही था।
हम्म। तो कॉमनवेल्थ का जिक्र आया, उससे आ, मुझे ख्याल आया मैरी कॉम का। आप शायद मिलने वाली हैं उनसे, मैरी कॉम से कॉमनवेल्थ गेम्स में?
जी नहीं, वो फोर्टी एट में ट्रायल देंगे और मैं फिफ्टी कैटेगरी में दूंगी, तो हम लोग अलग अलग वेट कैटेगरी में।
अच्छा। हम्म। लेकिन इससे आ, वो वाला आ, उनकी एक टिप्पणी भी आई थी कि वो निखत को नहीं जानती और अब निखत चैंपियन है।
हम्म जी।
तो अगर आपको कभी मिलने का मौका मिला मैरी कॉम से तो क्या कहेंगे?
हम तो मिलते रहते हैं, हमारा कैंप में हम लोग साथ ही ट्रेनिंग करते हैं, मिलते रहते हैं।
हम्म, तो आपने क्या कहा उनको जीतने के बाद? उन्होंने क्या कहा आपसे?
नहीं अभी आ, मतलब चैम्पियनशिप के बाद हम लोग आए तब से आ, मैं boxing हॉल आई नहीं हूँ क्योंकि मैं रेस्ट कर रही हूँ थोड़ा, रिकवरी पीरियड चल रहा है मेरा।
हम्म हम्म हम्म
तो जब ट्रेनिंग स्टार्ट होगी मिलेंगे। तो जैसे उन्होंने Twitter पे मुझे कॉन्ग्रेचुलेट भी किया है तो
हम्म। जैसे मैरी कॉम ने कहा था कि वो आपको नहीं जानती है और अब जब चैंपियन बन के जाएंगी तो आप क्या कहेंगे उनको?
हम्म, जी।
मैं तो कुछ नहीं कहूँगी, मतलब ठीक है उन्होंने ऐसे कहा है वो कोई बात नहीं, बट uh, मैं उस टाइम भी यही uh, अपने आप को निखत ही मानती थी, अभी भी निखत ही मानती हूँ। वो बात अलग है कि तब मैं जूनियर वर्ल्ड चैम्पियन थी, अभी सीनियर वर्ल्ड चैम्पियन बनी हूँ। बट मेरा हमेशा से यही फोकस रहा है कि uh, खुद की आ, मतलब मेहनत करो, खुद के ऊपर फोकस रखो, बाकी सब ना everything will come on the right track.
हम्म।
या
कई लोग, मैंने सुना आप, आप बता रही थी कि कई लोग पूछते थे कि लड़की होकर ऐसे लड़के लड़कों के खेल क्यों खेलती है। अब वही लोग क्या कह रहे हैं आपकी जीत के बाद?
हाँ जी, स्टार्टिंग में लोग ने लाइक मतलब बोला तो था, कमेंट्स तो आए आए थे कि आ, आ, मतलब शॉर्ट्स ये सब पहनना अलाउ नहीं है ये सब, बट जैसे मैंने अपना फोकस हमेशा boxing पे रखा है और अभी गोल्ड मेडल जीतने के बाद वही लोग खुशी मना रहे हैं और फैमिली पे आ, मतलब पेरेंट्स को फ़ोन करके कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं।
हम्म। हम्म। आपको आपके माँ बाप का सपोर्ट मिला इस खेल में, लेकिन जिन लड़कियों को नहीं मिलता है उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी। जी। जी, मैं यही कहूँगी कि आप मतलब इतनी मेहनत करिए कि आपके पेरेंट्स भी मजबूर हो जाए आपको सपोर्ट करने के लिए।
हम्म, हम्म।
बाकी बाकी यही है कि जब तक पेरेंट्स की आ, मतलब सपोर्ट नहीं मिलता है तब तक हम कुछ नहीं कर सकते हैं।
माँ आपकी शादी के लिए बहुत परेशान होती थी, अब क्या कहती है?
जी। अभी कुछ नहीं कहते, अभी तो वही बोलते हैं कि आ, मतलब आपका फोकस boxing पे ही रखो, हाँ। बाकी तो वो खुद ही पसंद करेगा आपको, आपको पसंद करने की ज़रूरत नहीं है। जी।
पेरिस के लिए तैयारी कर रही हैं आप, क्या है जीत का मंत्र?
पेरिस की तैयारी शुरू हो गई ऑलरेडी, उसी रास्ते में है। जैसे मैंने कहा कि मैं every competition each step by step focus रखूँगी, अभी मेरा कॉमनवेल्थ पे रहेगा तो वैसे ही धीरे धीरे पेरिस की भी तैयारी करूँगी और पूरी कोशिश करूँगी कि पेरिस में भी मैं अपने देश के लिए गोल्ड जीत के लेकर आऊँ।
निखत, हाल ही में हिजाब को लेकर काफ़ी विवाद हुआ, boxing में भी कई लड़कियां हिजाब पहनकर खेलना चाहती हैं, क्या आपको कभी इस मुश्किल का सामना करना पड़ा? आप क्या कहेंगे इस बारे में?
boxing ऐसा गेम है जहाँ पे इंटरनेशनल बॉडी आपको हिजाब पहन के भी अलाउ करता है, तो boxing में आपको हिजाब से कोई मतलब प्रॉब्लम नहीं, आप हिजाब पहन के भी कर सकते हैं।
हम्म।
तो वैसे मेरे लिए तो आ, मतलब स्पोर्ट्स में कोई रिलीजन मैटर नहीं करता है, तो क्योंकि हमारा एक ही एम मकसद होता है कि देश को रिप्रेजेंट करना और देश के लिए मेडल जीत कर लाना।
निखत अगर खिलाड़ी नहीं होती, चैंपियन नहीं होती तो क्या होती?
Maybe IPS officer, because मुझे बचपन से ही uh, पुलिस में ज्वाइन करना का शौक था, तो आईपीएस ऑफिसर।
और अगर निखत पर कल जाकर फिल्म बने तो कौन, मैंने सुना था आप आलिया भट्ट को चाहती हैं कि आपका किरदार निभाए, क्यों?
हम्म। हाँ, मैंने पर ये भी कहा था कि मैंने उस टाइम इतना मतलब इतना अचीव नहीं किया अभी तक कि मैं मेरे ऊपर मूवी बनने में लायक हूँ, बट अगर बनती है तो मैं चाहूँगी कि आलिया भट्ट उस uh, मेरे uh, किरदार का रोल प्ले करे, क्योंकि uh, मुझे भी डिम्पल आता है, उनको भी डिम्पल आता है, तो इसीलिए।
हम्म। <laughs> और आपके डिम्पल काफ़ी खूबसूरत हैं।
Thank you.